नमस्कार, स्वागत है आप सभी प्यारे मित्रों का हमारे YouTube channel PRABODH CLASSES में। दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक ऐसी वीडियो लेके आई हूँ कि आप तैयारी कर रहे हो हिंदी से और लास्ट के आपके अगर कुछ महीने बाकी हो कि मैम एक मंथ बाकी है, दो मंथ बाकी है, अब हम किस प्रकार से तैयारी करें, किस प्रकार से हम सिलेबस को कंप्लीट करें, ठीक है, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। और आप लोगों को पता है साथियों, अगर जो कोई भी तैयारी कर रहा हो, जैसे आपका यूपी टीजीटी पीजीटी कर रहा हो, या फिर हम बात करते हैं नेट की तैयारी कर रहा हो, या फिर आपके जो है बिहार टीजीटी पीजीटी कर रहा हो, झारखंड की कर रहा हो, झारखंड से कर रहा हो हिंदी से, या फिर आपके डीएसएसबी का पेपर हो, या फिर आप केवीएस टीजीटी पीजीटी से तैयारी कर रहे हो, या फिर आपका जो है ईएमआरएस का पेपर हो, या फिर आपके स्कूल व्याख्याता का पेपर हो, या फिर आपके वरिष्ठ अध्यापक यानी सेकंड ग्रेड का पेपर हो। साथियों, आप लोगों को इतना तो पता होगा कि हिंदी साहित्य का इतिहास और हिंदी व्याकरण और आपके जो है साथियों काव्य शास्त्र, ये तीन सब्जेक्ट ऐसे हैं जो आप कहीं से भी और किसी भी प्रकार की तैयारी कर रहे हो सबके सेम सिलेबस ही होता है, ठीक है। अगर आप किसी भी प्रकार से तैयारी कर रहे हो तो आपको ये वीडियो जरूर देखनी चाहिए और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे साथियों तो वीडियो को लाइक जरूर करना, अंत तक वीडियो को जरूर देखना मत भूलना, ठीक है। सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं साथियों कि आपको किस प्रकार से तैयारी करनी चाहिए। आप जैसा कि थंबनेल में आप देखकर यहाँ पे आए होंगे, आप लोगों के साथियों कितने सब्जेक्ट होते हैं, हम सब्जेक्ट के बारे में सबसे पहले बात करते हैं, ठीक है। आप लोगों के सब्जेक्ट आते हैं साथियों, जिसमें कॉमन सब्जेक्ट की अगर मैं बात करती हूँ, हिंदी साहित्य का इतिहास जो कि सबके कॉमन होता है, ठीक है। व्याकरण सबके जो है सेम होता है और काव्य शास्त्र वाला पार्ट जो कि आपके सभी जो साथी हैं सबके सेम होता है, ठीक है। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे आपके कि मैम हिंदी साहित्य का जो इतिहास है इसमें आपके कौन कौन से पार्ट है। आदिकाल हो गया, भक्ति काल हो गया, रीति काल हो गया, आधुनिक काल और आपके कौन सा गद्य साहित्य, ठीक है। और सभी के ये सेम कॉमन है और सभी के ही ये जो है ये वाले पार्ट आते हैं, ठीक है। अब इसमें हम सबसे पहले बात करेंगे साथियों कि आपका जो पढ़ने का तरीका है वो कैसा है और किस प्रकार से आपको पढ़ना चाहिए, ठीक है। सबसे पहले हम इस बारे में चर्चा करेंगे। हम सबसे पहले बात करेंगे आपका, जिसमें लगभग आपके आठ पॉइंट दिए हुए हैं और आठों पॉइंट आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाले हैं, ठीक है। और अगर आप इसको फॉलो कर लिया साथियों तो जरूर आपका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। सबसे पहला कि आपका समय सारणी जरूर बनाइए, पहला पॉइंट है। अब आप लोगों को समय सारणी से आप समझ रहे होंगे कि आप लोगों का टाइम टेबल फिक्स होना चाहिए। जैसे कि अगर कोई सुबह के चार बजे उठ के पढ़ता है तो सुबह के चार बजे जरूर उठ के पढ़े साथियों। और मैं ये कहती हूँ कि चार बजे उठने के बाद वो रेगुलर जो है कम से कम चार पाँच घंटा रेगुलर बैठ के पढ़े, चार घंटे तो कम से कम रेगुलर पढ़े। ऐसा भी नहीं कि चार घंटे बैठने के बाद पानी तक भी नहीं पिए, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। एक घंटा पढ़ने के बाद हर एक घंटे के बाद पाँच दस मिनट का ब्रेक जरूर ले, लेकिन कोशिश करना कि चार पाँच घंटे तक उस सब्जेक्ट को पढ़ते रहो, कुछ ऐसा चेंज करते रहो, पढ़ते रहो, लेकिन पाँच घंटे तक रेगुलर आपको पढ़ना ही चाहिए, ठीक है। अपना खुद का समय बनाओ, समय के अनुसार कि कब मुझे खाना है, कब मुझे नहाना है, किस प्रकार से पढ़ना है और कितने घंटे मुझे रेगुलर पढ़ना है, ठीक है। इसके बाद दूसरे नंबर पर आपका जो टॉपिक आता है वो है कि किसी भी टॉपिक को पढ़ने से पहले एक बार टॉपिक से रिलेटेड पीवाईक्यूज जरूर देखें, क्योंकि साथियों अब आपको पता है कि दूसरा पॉइंट आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है।
सबसे पहले जैसे मैं आपके सामने यहाँ बात करती हूँ, आप हिंदी साहित्य इतिहास की तैयारी, आपको हिंदी साहित्य का इतिहास पढ़ना है। अब आपको हिंदी साहित्य इतिहास पढ़ना है तो इस, इसको पढ़ने से पहले साथियों, कंटेंट पढ़ने से पहले आपको एक बार क्या करना है, पुराने एमसीक्यूज देखने जो आपके पीवाई के जो पिछले साल के पुराने, जैसे आप मान लो मैं बात करती हूँ, आप हरियाणा टेट की तैयारी कर रहे हो, ठीक है। अब आपको करना क्या, उससे पहले का पेपर आपको देखना है कि उसमें किस प्रकार से प्रश्न पूछे गए थे, कहाँ से प्रश्न पूछे गए थे, विशेषता वाले प्रश्न ज़्यादा पूछ रहे हैं कि डायरेक्टली जो है आपको कंटेंट में डायरेक्ट जो है डायरेक्ट कंटेंट पूछा गया था, किस प्रकार से प्रश्न वहाँ पे आ रहे हैं, तो प्रश्नों का लेवल आपको पता होना चाहिए। ऐसे ही अगर मैं बात करती हूँ तो सबसे पहले आपको करना क्या है, टॉपिक को पढ़ने से पहले एक बार उस टॉपिक से रिलेटेड आपको पीवाईक्यू प्रश्न जरूर देखने चाहिए। उससे आपको क्या बेनिफिट मिलेगा कि जब आप कंटेंट पढ़ने बैठोगे तो आपको पता लगेगा कि हाँ यहाँ से यार पिछले साल प्रश्न आया हुआ था, हो सकता है कि ये टॉपिक महत्वपूर्ण है, हो सकता है आगे आने वाले एग्जाम में यहाँ से जरूर प्रश्न आ सकता है, ठीक है। दूसरा पॉइंट आपका ये हो गया। तीसरे पॉइंट की अगर हम बात करते हैं, रोजाना एक काल ही पढ़ें, ठीक है। अब एक काल कैसे, जैसे आपके चार पार्ट हो गए, कौन कौन से, आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल और आपके आधुनिक काल। अब साथियों कोशिश ऐसे करना है कि आपको पता है कि आपका आदिकाल ऐसा पार्ट है जो कि आप मात्र दो घंटे तीन घंटे में पढ़ सकते हो, ठीक है। भक्तिकाल भी ऐसा पार्ट है जो कि आप तीन घंटे में पढ़ सकते हो। रीतिकाल आपका ऐसा पार्ट है, मात्र छोटा पार्ट है, उसको भी आप दो तीन घंटे में आराम से रोजाना एक बार पढ़ सकते हो, ठीक है। रहा आधुनिक काल, तो साथ ही उसको आप दो दिन का समय दे दो। आधुनिक काल आपका थोड़ा बड़ा है तो उसको थोड़ा डीप पढ़ने के लिए आप बिल्कुल उसको दो दिन का समय देख के उसको भी आराम से पढ़े। अब लगभग आपके जो है हिंदी साहित्य का इतिहास लगभग पांच दिन में साथियों आपका कितना हिंदी साहित्य का इतिहास कवर हो रहा है, ठीक है, पांच से छह दिन में। और आपका रहा गद्य साहित्य, गद्य साहित्य को रोज थोड़ा थोड़ा पढ़ते रहे, पढ़ते जैसे एक एक आज जैसे आपने प्रेमचंद युग पढ़ा, आज आपने उपन्यास पढ़े, आज आपने नाटक पढ़े, अगले दिन आपको आपने जो है निबंध पढ़े, इस प्रकार से आप जो है गद्य साहित्य को भी पढ़ते रहे, ठीक है। टाइम टेबल आपके अनुसार आपको सेट करना है, जैसे मैंने बताया था कि सुबह आप चार बजे उठते हो तो चार से आप पहले छह तक, ठीक है, चार से चार से छह या फिर आप छह तक आप क्या पढ़ लो, आदिकाल पढ़ लो आज, ठीक है। फिर उसके बाद आप जैसे एक व्याकरण का टॉपिक ले लो, एक काव्य शास्त्र का ले लो, सबके बारे में हम चर्चा करेंगे आगे, बस आप रेगुलर मेरे साथ बने रहना, ठीक है। अंत तक देखना वीडियो को, बहुत बेनिफिट मिलेगा आपको, है ना। इसके बाद आगे हम बात करते हैं, जैसा कि मैंने बताया था तीसरा पॉइंट आपका कि रोजाना रोजाना आपको क्या करना है, एक जो है टॉपिक यानी एक काल ही पढ़ना है। तो आपको क्या करना है, एक दिन आदिकाल, एक दिन भक्ति काल, एक दिन रीति काल और दो दिन तक आपको आधुनिक काल। और साथ ही साथ ही आपको कैसे दो घंटा इसको पढ़ने के बाद उसके बाद आपको थोड़ा सा ब्रेक लेना है, आधे घंटे का नहाना धोना आराम से। उसके बाद आपको गद्य साहित्य पढ़ना है, जिसमें आपको निबंध पढ़ना है, एक दिन आपको उपन्यास पढ़ना है, एक दिन आपको नाटक पढ़ना है, और जब तक टॉपिक खत्म नहीं हो तब तक उस जगह से उठना नहीं है, बस ये टारगेट लेके ही आपको बैठना है, ठीक है। चौथा पॉइंट की अगर हम बात करते हैं साथियों कि पढ़ते समय पेन और कॉपी साथ लेके ही बैठे। कैसे साथियों, अब आपको पता है कि बहुत सारे ऐसे होते हैं कि चार बजे उठ तो गए पढ़ने के लिए और किताब को लेके यूं बैठे हैं, कोई मतलब नहीं है, बैठे बैठे कोई तो यूं करता है, कोई यूं करता है, ठीक है। ऐसा नहीं करना। जब भी आप पढ़ने बैठ रहे हो तो आपको करना क्या है साथियों, एक जो आपके रफ कॉपी हो चाहे फेयर कॉपी हो, कैसी भी कॉपी हो, ठीक है, एक कॉपी लेके बैठना और पेन साथ में लेके बैठना।
आपको लगे कि यार मैंने ये चीज़ पढ़ी है और यहाँ से पिछले साल जो प्रश्न आया था उसको हाईलाइट कर लो, ठीक है। और यार ये चीज़ मैंने पहले पढ़ा था, अब यहाँ से मुझे लगता है कि हो सकता है इस प्रकार का प्रश्न आगे आ सकता है, तो उस प्रकार के प्रश्न को आप हाथों हाथ क्या करना है, आपको उस कॉपी में आपको लिख लेना है, क्योंकि अब आपको पता है वो आपके लिए क्या हो रहा है, रामबाण साबित हो रहा है, वो आपके लिए शॉर्ट नोट्स तैयार हो रहे हैं जो कि आपको इंपॉर्टेंट लग रहे हैं, ठीक है। तो आपको एक पेन और कॉपी जरूर साथ में लेके ही बैठना ही है, ताकि आपको एक तो नींद नहीं आए। पेन और कॉपी लेके बैठने से कभी नींद नहीं आती है, ये भी फिक्स है। आपका पढ़ने में मन लगा रहेगा और जितनी चीज़ें आप पढ़ोगे वो आपको जो है साथियों एटी परसेंट याद होती ही जाएगी, ठीक है, लिखने से। अगला पॉइंट आता है आपका पांचवा पॉइंट कि टॉपिक पढ़ते समय पी वाई क्यूज जो कि आपने जो पिछले पुराने पेपर आपने देखे थे, जो आपने पढ़े थे, उनको कंटेंट कंटेंट पढ़ते समय हाईलाइट जरूर करें, उससे आपको आगे आने वाले प्रश्नों के बारे में जानकारी मिलेगी। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था कि साथियों चौथा पॉइंट था, उससे संबंधित आपका पांचवा पॉइंट है। ये क्या कहना चाहता है कि आप अगर टॉपिक पढ़ रहे हो तो जैसे आपने पुराना प्रश्न देखा था, अब आपको इतना तो पता है कि आपने पुराना प्रश्न क्या देखा था, अगर आपको ये भी नहीं पता तो फिर फिर तो आपका कोई मतलब भी नहीं, ठीक है। अब आपको पता कि मैंने पिछली पिछली बार देखा था कि यार हर बार यहाँ से कि आपका जैसे आदिकाल है, ठीक है, आदिकाल में हमेशा कि यार यहाँ से जरूर प्रश्न आता है कि इसका जो है नामकरण किसने किया था या फिर इसके उपनाम किसने क्या किया था, तो यहाँ से जरूर प्रश्न पिछले साल पूछा गया था, उससे पहले वाले पेपर में पूछा गया था, मतलब कि यहाँ से एक प्रश्न तो फिक्स है ना, ठीक है। तो उस चीज को जो प्रश्न आया था उसको तो हाईलाइट कर लो, ये प्रश्न पहले पूछा गया था, ये प्रश्न भी हमारे जो है पहले पूछा गया था, ठीक है। अब हो सकता है कि आगे वापस हो तो या तो यही रिपीट हो जाए, अगर नहीं हो तो हो सकता है इससे संबंधित आसपास से जरूर कुछ ना कुछ आएगा, है ना। तो बिल्कुल वो तो आपको हाईलाइट करना ही है और उसको तो मोस्ट लगा लेना ही है कि ये तो पहले पूछे जा चुके हैं, अब मुझे यहाँ से ये वाला कंटेंट जो पूरा पेपर है मुझे ये अच्छे तरीके से याद करना ही है, ठीक है। ये हो गए आपके पांच पॉइंट। अब मैं बात करती हूँ आपके सामने छठे पॉइंट के बारे में कि पढ़ते समय खुद के शॉर्ट नोट्स जरूर लिखें जो आपको मोस्ट लगे, क्योंकि वो एग्जाम के समय रामबाण साबित होंगे। अभी जैसे मैंने बताया था कि जैसे ही आपको लगे कि ये दो प्रश्न पहले पूछे जा चुके हैं, मोस्ट है, ठीक है। अब आपको करना क्या साथियों, जो पूछे गए जो पार्ट था आपका, जो जहां से वो पूछा गया पार्ट था, जैसे आपके ये आदिकाल है, ठीक है। आदिकाल में अगर मैं बात करती हूँ, जैसे आपके अमीर खुसरो है, ठीक है। अब अमीर खुसरो से आपको लगा कि यार दो हज़ार अठारह में यहाँ से प्रश्न आया होता, दो हज़ार सोलह में भी अमीर खुसरो में से प्रश्न पूछा गया था और दो हज़ार बारह में भी यहाँ से प्रश्न आया, लेकिन चौदह में नहीं आया था, कोई बात नहीं चौदह में नहीं आया तो, लेकिन यार वापस दो हज़ार बाईस में प्रश्न आया हुआ था इसका यहाँ से। तो आपको करना क्या है कि जरूर अमीर खुसरो तो मोस्ट है ही है, ठीक है। तो अब अमीर खुसरो को साथियों शॉर्ट रूप में इस प्रकार से रट डालो कि उनकी रचनाएं, उनके जो है उनके उपनाम वगैरह जो भी है सारे, उनको किस किस प्रकार से कौन सी भाषा में कौन सी रचनाएं हैं, इस प्रकार से आप सब उनको अमीर खुसरो को बिल्कुल एकदम डीप प्रकार से आप उसको रट डालो, ठीक है। क्योंकि और शॉर्ट रूप में लिख लिख के तैयार करें कि इसका जो है किस किसने इनको क्या कहा था, तो किसने उनको मैथिल कोकिल कहा था, सब कुछ आपको जो है किसने विद्यापति को क्या कहा था, ये सब आपको ध्यान रखना, ठीक है। इस प्रकार से आपको क्या करना है, एक शॉर्ट नोट्स भी बनाना ही है, है ना। एग्जाम के टाइम जब आपके लास्ट के दो दिन बचते हैं साथियों, तब आप जरूर उन नोट्सों को कम से भी कम पांच बार रिवीजन जरूर करके ही जाए, ठीक है। ये हो गए अपने कितने छह पॉइंट। अब हम बात करते हैं आपके अगला पॉइंट है साथियों सातवां। इसकी अगर हम बात करते हैं सातवें पॉइंट की, <clears throat> इसमें आपको क्या करना है कि सभी रचनाओं को एक अलग से छोटी कॉपी में लिख ले और रोजाना 20 मिनट उसको जरूर पढ़े। अब आपको ऐसा लग रहा होगा कि मैम इसके लिए हम 20 मिनट निकालेंगे, 20 मिनट तो निकालने पड़ेंगे, क्योंकि आपको पता है कि जैसे आदिकाल हो गए, ठीक है, आदिकाल में आपके बहुत कम रचनाएं हैं, लेकिन आपके जैसे भक्तिकाल हो गई, भक्तिकाल में आपके जो है सभी कवियों की रचनाएं हो गई, रीतिकाल में बहुत ज़्यादा रचनाएं सभी कवियों की, और उसमें अगर मैं बात करूँ आधुनिक काल, आधुनिक काल में आपके अथा भंडार नाटक रचनाएं हो गई साथियों, उन सबको जैसे आपके भारतेंदु युग है, ठीक है, भारतेंदु हरिश्चंद्र की रचनाएं, नाटक और जो भी है सारे एक साथ लिख लो, रचना एक में लिख लो, फिर उसके बाद नाटक सबके एक में लिख लो, और आपके जो है साथ उपन्यास सबकी सबके जो है आप एक तरफ लिख लो, ठीक है। सबसे पहले आपको क्या करना है, आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल और आधुनिक काल की रचनाएं लिखनी है, ठीक है। उसके बाद आपको सिर्फ सिर्फ क्या करना है, आधुनिक काल के जितने कवि हैं उनके नाटक एक, एक साथ लिखने हैं सभी कवियों के, और आपको जो है उपन्यास सभी कवियों के एक साथ ही लिखने हैं, ठीक है। इस प्रकार से आपको जो है लिख के याद करना है और रोजाना एक बार जरूर उसका रिविजन करें, कम से भी कम पंद्रह से बीस मिनट साथियों आप उसके लिए जरूर निकालें। मैं ये नहीं कहूंगी कि आप जो है उसको कंप्लीट करके ही बैठे, ऐसा कोई जरूरी नहीं है, लेकिन बीस मिनट दे आप उनको, हो सकता है आपको बीस मिनट में आप आदिकाल की रचनाएं पढ़ पाओ, हो सकता है आप रीतिकाल की रचनाएं पढ़ पाओ, हो सकता है आप बीस मिनट में लेकिन भक्तिकाल की रचनाएं पढ़ पाओ, लेकिन आप जरूर उसको समय दें, रोजाना बीस मिनट आप रचनाओं के लिए समय दें, क्योंकि रचनाओं से संबंधित प्रश्न भी जरूर आते हैं, ठीक है। और बिल्कुल कैसे पढ़ना है, बिल्कुल एक जैसे आपको क्रम वाइज कि सबसे पहले कौन सी कौन सी रचना है, उसके बाद कौन सी रचना आएगी, इस प्रकार से आपको क्रम वाइज पढ़ना है, ठीक है। ये कितने हो गए आपके सात पॉइंट। अब हम आगे बात करते हैं आठ पॉइंट की। आठवां पॉइंट साथियों बहुत ही मोस्ट है और आपके लिए यही सबसे अच्छा मोस्ट पॉइंट रहेगा, ठीक है। कौन सा, कि अंत में कम से कम तीस मॉडल आप मॉडल पेपर जो है आपको जरूर दोहराने हैं। कैसे साथियों, अब आपको पता है कि आपने दो मंथ पहले की हम बात कर रहे हैं, यहाँ पे साठ दिन की बात कर रहे हैं, तो एक मंथ तक तो मुझे लगता है जहाँ तक अगर सभी स्टूडेंट ने ये नियम फॉलो किए होंगे तो उसका एक दो बार तो रिवीजन जरूर हंड्रेड परसेंट हो गया ही होगा। कितने बार, दो बार, किसी किसी का तीन बार तो जरूर, क्योंकि सप्ताह में सात दिन होते हैं और सात दिन का टारगेट उसने लिया ही होगा साथियों, तो कम से कम तीन बार उसका रिवीजन हो गया होगा। और जिसने तीन बार रिवीजन किया कर लिया होगा साथियों, वो मॉडल पेपर देने के लिए जरूर बैठने के लिए बिल्कुल अपने आप को उचित समझेगा कि हाँ मैं जो है बिल्कुल मॉडल पेपर दोहरा सकता हूँ, ठीक है। अब उसको करना क्या है, एग्जाम के तीस दिन पहले रोजाना एक मॉडल पेपर जरूर दोहराना उसको शुरू कर देना चाहिए। रोजाना उसको दो घंटे एक घंटे का समय शाम को ऐसा निकालना चाहिए कि वो मॉडल पेपर दोहरा सके। और उस जो है साथियों उससे उसको बेनिफिट क्या होगा कि अपने आप को विश्वास बढ़ेगा उसको कि हाँ मैं ये प्रश्न आ सकता है, मैंने आदिकाल पढ़ा था मुझे ये प्रश्न आ गया, भक्तिकाल में से मुझे इस कवि की ये प्रश्न आ गई, रीतिकाल में से अगर उसको कोई रचना नहीं आई तो मुझे रीतिकाल में से इस कवि की रचना मुझे क्यों नहीं आई, ऐसा मुझे क्यों नहीं याद क्यों नहीं हुआ, तो जैसे उसको वहां पे उसका नेगेटिव पॉइंट उसको वहीं का वहीं पकड़ में आ जाएगा। इसीलिए आपको साथियों तीस दिन तक रेगुलर एक भी दिन स्किप नहीं करना है, रेगुलर आपको तीस दिन तक तीस मॉडल पेपर आपको जरूर दोहराना ही चाहिए, ठीक है। ये हो गए आपके आठ पॉइंट किसके, हिंदी साहित्य इतिहास के, ठीक है।
अब इसके बाद हम बात करते हैं कि आपको व्याकरण को कैसे पढ़ना है साथियों। अब देख लो साथियों, सब्जेक्ट को कम से कम रोज के आप मैं कहूँ जहाँ तक आपको सात घंटे आपको सब्जेक्ट को देना ही चाहिए। सब्जेक्ट सब्जेक्ट को आपको सात घंटे देना चाहिए। रहा, रहा आपका फर्स्ट पेपर, उसको आप मेरी तरफ से चार घंटे दो, चाहे आप पाँच घंटे दो, जैसा आपको टाइम सूटेबल लगे, लेकिन कम से कम सब्जेक्ट को आप रोजाना सात से आठ घंटा दें, क्योंकि जो कमाल होता है साथियों वो सब्जेक्ट का ही होता है, ठीक है। फर्स्ट पेपर में सभी स्टूडेंट एक जैसे ही मिलते हैं, किसी की अगर साइंस अच्छी है तो किसी की जीके अच्छी है, तो किसी की इंग्लिश अच्छी है, तो किसी की संस्कृत अच्छी है, ठीक है। तो फर्स्ट पेपर में साथियों सब एक जैसे मिलते हैं, लेकिन जो कि जिसकी सब्जेक्ट अच्छा है वो बिल्कुल जो है सिलेक्शन पा लेता है। अब व्याकरण को कैसे पढ़ना है कि रोजाना आपको पता है कि साथियों अपने व्याकरण में कितने टॉपिक होते हैं, मात्र बीस टॉपिक होते हैं, ठीक है। सिलेबस में इतने होते हैं, बीस से ज़्यादा किसी जो है किसी सिलेबस में नहीं होते। रोजाना आपको करना क्या है, रोजाना एक टॉपिक को पढ़ना है और ज़्यादा से ज़्यादा उसके उदाहरण दोहराना है, ठीक है। अब आपको जैसे आज संधि पढ़ा, संधि का टॉपिक पढ़ लिया और उसी का जो है साथियों आपको क्या करना है, एक घंटा आधा घंटा निकाल के आपको उसको एमसीक्यू दोहराना, ठीक है। फिर आपने कल जैसे समास पढ़ा, समास के फिर टॉपिक देखो, उदाहरण देखो, जितना हो सके तो उदाहरण देखने की कोशिश करना कि पिछली बार किस प्रकार से प्रश्न पूछे गए थे, क्योंकि व्याकरण में तो अधिकतर साथियों पुराने प्रश्न ही रिपीट होते हैं व्याकरण में भी, है ना, तो आपको ये भी ध्यान रखना है। दूसरा पॉइंट है कि परीक्षा तन, सॉरी परीक्षा तक आपका तीन बार रिवीजन हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। अगर आप बीस टॉपिक, बीस टॉपिक है, अगर आप रोजाना एक टॉपिक भी पढ़ रहे हो तो आपके साथियों कितने हो गए, साठ, ठीक है। एग्जाम तक आपका साठ, साठ दिनों, साठ टोटल आपके कितने, साठ बार, साठ हो गए, ठीक है ना। तो इसमें आपके तीन बार रिवीजन बिल्कुल जरूर हो रहा है, आराम से आपका तीन बार रिवीजन हो रहा है और आपके पुराने उदाहरण भी आप देखे जा सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद आगे हम बात करते हैं, आपका एक पार्ट आता है काव्य शास्त्र का और बहुत अच्छा पार्ट आता है। ये भी आपको पता है कि लगभग पंद्रह प्रश्न आपके किसके आते हैं साथियों, काव्य शास्त्र के ही आते हैं, ठीक है। ये भी एक आपके सामने बहुत अच्छा पार्ट है। इसकी अगर हम बात करते हैं सबसे पहले तो काव्य शास्त्र में भी आपको क्या करना है, रोजाना एक टॉपिक पढ़ना है। आपको पता है कि इसमें, इसमें ज्यादा कुछ नहीं है, आपके मुश्किल से सात या आठ टॉपिक होते हैं काव्य शास्त्र वाले पार्ट में, ठीक है। अब इसमें आपको करना क्या, रोजाना एक टॉपिक पढ़ना है। पहला पॉइंट तो आपका ये हो गया। दूसरा पॉइंट है कि पिछले साल के प्रश्न जरूर देखें, क्योंकि पचास प्रतिशत जो प्रश्न है उसमें रिपीट होते हैं। साथ ही ये हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि जो काव्य शास्त्र है इसमें पचास परसेंट प्रश्न ऐसे होते हैं, खास तौर से आरपीएससी वालों की कह रही हूँ मैं कि आरपीएससी वाले जरूर सुने कि खास तौर से आपके पचास परसेंट जो प्रश्न होते हैं साथियों वो पुराने पेपरों में से, जिसमें से आपके संस्कृत डिपार्टमेंट, डिपार्टमेंट वाला पेपर होता है वो भी आपको ऐड करना है। इन पुराने पेपर जो है आपके पाँच साल पुराने पेपर, इनको आपको देख के जरूर जाना है, वहीं से ही आपके पचास परसेंट प्रश्न तो रिपीट ही हो जाते हैं काव्य शास्त्र के, है ना। तो बिल्कुल वो देखने हैं और नियम अच्छे से पढ़े और शॉर्ट रूप में समझे। साथियों काव्य शास्त्र का भी यही रूल होता है कि उसमें जैसे अब अलंकार है, यमक अलंकार किस प्रकार से होता है, अब डायरेक्ट आप उदाहरण देख के नहीं बता सकता कि इसमें यमक जो है यमक अलंकार है, लेकिन आपको नियम पढ़ना है, उसका नियम पढ़ के आपको अच्छे से बताना कि हाँ अब अगर नियम मुझे याद हो गया तो मेरा क्वेश्चन गलत नहीं होगा। अब यमक, यमक अलंकार में आपको कुछ भी पूछे, रूपक अलंकार में आपको कुछ भी पूछे, काव्य गुण पूछे, काव्य दोष पूछे, लेकिन आपको बिल्कुल इस प्रकार से बताना है कि साथियों हाँ कि मेरा काव्य शास्त्र अब मैं अच्छे तरीके से, मुझे नियम नियम जो याद हो चुके हैं, कोई सा भी उदाहरण मेरे सामने आए नया उदाहरण, मैं उसके आराम से बता सकती हूँ कि इसमें किस प्रकार से इसका क्या आंसर हो जाएगा, ठीक है।
ये साथियों आपके बहुत ही शॉर्ट रूप में और मैंने बहुत अच्छे से समझाने की कोशिश की कि आपको किस प्रकार से पढ़ना है ताकि आप जो है सिलेक्शन ले सको। और साथियों बहुत ही अच्छा पार्ट है। आपको पता है कि लगभग हिंदी साहित्य इतिहास के साथियों कोई भी एग्जाम हो, जहाँ तक मैं आरपीएससी की बात ज़्यादा करती हूँ, तो अगर मैं, हालांकि मेरे लिए मेरे पास स्टेट के स्टूडेंट भी है, मेरे पास उत्तराखंड वाले स्टूडेंट भी है, मेरे पास यूपी वाले स्टूडेंट भी है, है ना, ठीक है। लेकिन उनके सेवेंटी फाइव क्वेश्चन ही आते हैं साथियों सब्जेक्ट के। लेकिन हमारे इधर आरपीएससी में जो है साथियों लगभग आपके कितने एक सौ पचास प्रश्न हमारे पूरी हिंदी पेपर का आता है, ठीक है। और उनके कितने आते हैं, सेवेंटी फाइव परसेंट ही आते हैं हिंदी के, है ना। तो आपको पता है कि अच्छा खासा रहता है। आपको पता है कि आरपीएससी में तो हिंदी साहित्य इतिहास के आपके लगभग जो है साथियों फर्स्ट ग्रेड की अगर मैं बात करती हूँ तो पचपन से साठ प्रश्न आते हैं आपके। वहीं आपके व्याकरण के कितने आते हैं, व्याकरण के आपके बीस प्रश्न आते हैं, बीस। अभी आपके संस्कृत डिपार्टमेंट वाला पेपर था उसमें आपके तेईस प्रश्न थे साथियों, किसके, व्याकरण के, ठीक है। और काव्य शास्त्र के आपके अच्छे खासे प्रश्न आते हैं साथियों, पंद्रह प्रश्न आते हैं, ठीक है। तो आपको ये वाले पार्ट तो अच्छे से तैयार करना है। उसके बाद साथियों आपके बहुत सारे पार्ट है जिसमें आपके फर्स्ट में अगर बात करती हूँ हिंदी से, जैसे आरपीएससी grade 1st में आपके जो है बहुत सारे टॉपिक हो गए, जनसंचार वाला हो गया, तो ये सारे चीज़ है उनको तो आप एक एक घंटा देना रोज का तो भी आपका हो जाएगा। पंद्रह मिनट दोगे तो अब जनसंचार कितना बड़ा है, मात्र दस मिनट का टॉपिक है जनसंचार वाला, ठीक है। और परिपत्र, निविदा, ज्ञापन ये कितना का है, मात्र आधे घंटे का टॉपिक भी नहीं है, रोज आप चाहो तो रिवीजन कर सकते हो, ठीक है। मात्र पंद्रह पंद्रह मिनट की ऐसे टॉपिक है उनको तो आप ऐसे ही तैयार कर सकते हो। लेकिन जो आपके लिए भारी भरकम बोझ है, वो जो आपको बोझ लगता है उस बोझ को आप खाली करने के लिए साथियों आपके लिए ये जो वीडियो है रामबाण साबित होगी। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे साथियों तो वीडियो को शेयर जरूर करना, अपने दोस्तों के साथ जो है इसको जरूर शेयर करना। और अगर किसी को हिंदी साहित्य इतिहास के नोट्स चाहिए तो बिल्कुल मेरे से साथियों काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट जिन्होंने तो परचेज कर भी लिए हैं, अगर आपको भी चाहिए, अगर आप नए हो यूट्यूब चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लेना, आपको नोट्स यहाँ पे जरूर मिल जाएंगे। किस प्रकार से लेने हैं आपको, मेरी एक वीडियो है उस पर आप देख लेना आपको किस प्रकार से है जो नोट्स खरीद सकते हैं, ठीक है। तो आज के लिए यही धन्यवाद साथियों। वीडियो अच्छी लगी तो फिर से एक बार कहना चाहती हूँ कि वीडियो को शेयर जरूर करना और वीडियो को लाइक करना ना भूलना और अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके उतना शेयर करना, ठीक है। तो साथियों यही धन्यवाद, शुभ दिन और आशा करती हूँ कि सबका सिलेक्शन हो।